कि आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखता है देखने में कुछ इस तरह की से पती बना लिये हैं नंबर प्लेट इंस्टार करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमने वेल्ड करके इसको पती को बना लिया बाद में इसको हम लोग पेंट करने वाले हैं पेंट करके यहां पे नट को इंस्टल करने वाले हैं और नंबर प्लेट डाल के आपर आप लोग देख सकते हैं हमारा नंबर प्लेट चिप काया है अभी हम लोग यहां पे इंस्टल करने वाले है हम लोग ने कुछ इस तरक सा ब्रैकेट बना लिया है हम लोग इस ब्रैकेट को यहाँ पर इंस्टल करने वाले है पिछ इस तरकी से इंस्टल होगा ब्रैकेट यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने कुछ इस तरकी से नमबर प्रेट को इंस्टल कर दिया है हमारा नमबर प्लेट को अब इसमें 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 करने वाले हैं यहां पर आप लोग देख सकते हैं यहां पर दो होल किया है और यहां पर हमारा दो नट को यहां पर इसलिए इसलों करने होने है यहां पर आप लोग देख सकते हैं नमबर प्लेट को हमने इस्टल कर दिया यहां पर अभी यहां पर देख सकते हैं प्रॉपर फिट हो गया है और यहां पर तोड़ा कटवा है नमबर प्लेट इसके लिए सौरी यह तो कटवा है तोड़ा सा और आप आप हमें बता सकते हैं नमबर प्लेट यहां पर इंस्टल क्या हूं या भी कैसा दिक्राय करके आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताईए आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखता है देखने में इसका इसका रेजन यह है कि नमबर प्लेट यहां पर इंस्टल करने का एक मेरे विवस ने मुझे कॉमेंट क्या था नमबर प्लेट निचे की तरफ मेरा विंगलेट लगा हुआ है इसके लिए यहां पर नमबर प्लेट चुप रही थी दिख नहीं रही थी आगे से इसके लिए मैंने के काम किया कि यहां पर उपर इंस्टल कर दिया और अभी इसका नमबर प्लेट का ओवर्विव आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ वो भी आप लोग एक पार देख लेजिए और यहां पर इंस्टल कर दिया है इसका देखने में कैसी दिख रहाए करके मुझे कॉमेंट केजिए और बताए यह नमबर प्लेट यहां प लोगों को मैं दिखा देता हूँ प्लेट आप लोगों को मी की में देखने में लोगों का देखना हूँ झाल झाल